आज बड़ा हर्थ का उस्तर है कि गुजरात के अंदर और इमाचल प्रदेश के अंदर भारतिय जंता पार्टी की शांदार जीत हुई है इस अफसर पर भारतिय जंता पार्टी की राष्ट के अदेफ्श श्रीयमिश साजी आपको संबुदित गरेगे बित्रो आप सभी का आज की प्रेश्वार्टा में स्वागत है आज भारतिय जंता पार्टी के लिए बहुत आनंद का दिन है कि 2017 डिसेंबर में जिन दो राज्यों में चुनाव होना था वो समाप्थ हो गया आज मदगरना भी समाप्थ हो गई है और हिमाचल और गुजरात दोनों जगे भारतिय जंता पार्टी सरकार बना रही है और फीर एक बार हम विज़ाई होकर बार आए है मैं सबसे पहले गुजरात और हिमाचल की जंता को भारतिय जंता पार्टी के करोडों कारेकरता की और से और मेरी और से रदय पूर्वक्त दन्यवाद भी देना चाहता हूं और अभिनंदन भी करना चाहता हूं कि मोदी जी की विकास की यात्रा में उन्होंने अपना भरोसा जताया है और फीर एक बार गुजरात में हमें सेवा करने का मुखा दिया है हिमाचल में हमें विकास की यात्रा में जूडने के लिए मुखा दिया है यह जीत भारतिय जन्ता पार्टी के करोडो कारेकर्टा के अथाव परिश्त्रम की जीत है यह जीत प्रधान मंत्री जी की नितियों की और जो भारतिय जन्ता पार्टी की केंडरे सरकार है उसके गरीब लक्सी कारेकरम है इसकी जीत है मित्रो ये जीत वन्सवाद, जातिवाद और तुरुष्टी करण के उपर विकासवाद की जीत है, पोलिटिक्स अब परफोर्मेंस की जीत है जब से नरेंदरवाई इस देश के प्रधान मंत्री बने हैं, देश की राजनिती से ये तीन नासूर जो देश के लोगतंत्र पर दुस प्रभाव डालते थे एक जातिवाद, दूसरा वन्सवाद और तीसरा वोट बेंक के लिए तुरुष्टी करण तीनो नासूरों को देश की राजनिती से मुक्त करने का एक प्रयास कर रहे थे और उत्तर प्रधेश के बाद अब गुजराच के चुनाओं ने ये सिद्ध कर दिया है कि देश का लोगतंत्र अब लगवग लगवग ये तीनो नासूरों से मुक्त होकर politics of performance के नए एरा के अंदर enter हो रहा है जो perform करेगा जो विकास करेगा जो जनाकांसाओ की पूर्ती करेगा उसी को लोगतंतर के अंदर जीत मिलेगी तो मैं मानता हूं कि मोदी जी के नेत्रूतों में आजादी के 70 साल के बाद हमारा एक लोगतंतर करवट बदल रहा है और एक न लोगतंतर प्रवेश कर रहा है और इसका संपूर्ण स्रेग समग्रत देश में अब तक जितने चुनाव आए वो सभी राज्यों की जनताओं को भी हम देना चाहेंगे और भारतिये जनता पार्टी के करोड़ों कारेकरता जो मोदी जी के नेत्रूत में अहर्णी परिस्त् सबा का चुना हो चाहे विदान सबा का हो कभी नहीं हारी लगातार हम छठी बार वहां पर सरकार बनाने जा रहे हैं हमारा अब बहुत प्रतिसक्त 2012 के मुकाबले गुजरात के अंदर बढ़ा है 2012 में भारतिये जनता पार्टी को 47.85% मिला था और 2017 में अभी तक के जो आंकडे है उससे 49.10% मिला है इसका मटलब होता है इतने घोर जातिवादी प्रचार के बाद भी भारतिये जनता पार्टी के जन समर्थन में 1.25% की भुद्धी हुई है ये बहुत बड़ी उपलब्दी है और भारतिये जनता पार्ट के प्रति गुजरात की जनता का जो विश्वास है इसकी ये ध्योतक है गुजरात के चुनाव में कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा जिस प्रकार से मुद्धो को मुद्धो से भटक कर पूरे चुनाव को जातिवाद की दिसा में ले जाने का प्रयाज किया गया पूरे प्रवार्टी जन्ता पार्टी के सभी कार्यक्ताओं को बहुत आनन्द है एक ब्रांटी फिलाकर मुद्दों से भटकाकर जो प्रयास हुआ था उसका नतिजा आया है कि कॉंग्रेस के सभी प्रमुखनेता हारे हैं चाहे वो सक्ति सिंग्जी हो चाहे वो तुसार चोधरी हो चाहे सिध्धार्थ पटेल हो चाहे वो अर्जुन भाई मोधवाडिया हो सारे प्रमुखनेता चुनाव में हारे हैं एक कॉंग्रेस के नेत्रुतों ने जो आउट्सोर्चिंग से चुनाव लड़ने का एक प्रयास किया था इसका नतिजा है और आप अगर ज्यान से मुष्णापत्र के लिए के चाहलाना एक लाग बीसदार करोड के प्रमीस लिय गए थे Associated Revenue के सामनी एक लाग बीसदार करोड के प्रमीस लिय थे लिए फिर भी बुज्राि की जनता ने मोदी जी पर भरोसा किया है और अबुज्राटि में हम सुक्राव जीत कर बाहरा आ प्रकार की जो लोकभूग्य नहीं है इस प्रकार के सब्दों का प्रयोग भी हुआ अलग-अलग प्रकार से जातिवाद को भड़काने का भी प्रयास हुआ मगर मोदी जी ने जो politics of performance की शुरुआत की है विकास की यात्रा की जो शुरुआत की है गुजरात की जन्ता ने इसमें अपना भरोसा जताते हुए फीर से एक बार भारतिय जन्ता पार्टी को सरकार बनाने का मौका दिया है हिमाचल के अंदर बहुत बड़े अंतर से हम जीते हैं जहां तक हिमाचल का सवाल है 2012 में हमें 38.47% मिले थे और इस बार 48.50% मिटलब 10% की बढ़ोतरी हुई है हिमाचल की जन्ता ने मोदी जी का जो हिमाचल के साथ रिष्टा है उसको फिर से एक बार प्रुष्ट किया है उसको उन्होंने फिर से एक बार ताजा करते हुए रधान मंत्री जी के नेतूत्व में अपनी स्रध़ा जताई है और हिमाचल नरेंद्र मोदी जी की विकास स्यात्रा में जूढना चाहता है, ये परिणामों से स्पष्ट होता है, हिमाचल में दो तिहाई बहुमत से हमारी सरकार बनी है, ये हमारे लिए बहुत संतोस का विशय है, जहां तक रादनीतिक नतीजों का सवाल है, एंडिये की सरकार बनने के बाद, कैंडर में भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद, देश में जितने चुना हुए लगातार, बीजेपी ने अपनी स्थिती को बहतर किया है, अपने जन समर्थन को बढ़ाया है, दोजार चौदा के पहले पूरे डेश बर में भारतिय जनता पार्टी की पात सरकारे थी, और एक सरकार में हम काजिदार थे, आज ये दोनों राज्यों के परिनाम आने के बाद, भारतिय जनता पार्टी की चौदा सरकारे हैं, जहां भारतिय जनता पार्टी के मुख्यमं मंत्री है और पांच सरकार ऐसी है जो एंडीय की है जिसमें हुडार है तो कुल मिलाकर देश के 19 दियों में कि नित्रुतों में सरकार बनी है मोदी जी के नेत्रूतों में क्यांदलक की जो सरकार बनी लगबग लगबग किसान, घरीब, पिछडा, दलीद, आदिवासी, महिला और घाव के उत्थान के लिए 106 से ज्याजा योजनाय लेकर मोदी सरकार आई है और उसी का परिणाम है कि सारी योजनाय नीचे तक परकोलेट होकर एक प्रचंड जन समर्शन में कंवर्ट हुई है देश का अर्थेतंत्रा बहुत तेजी से बढ़ रहा है दुनिया भर के जितने भी रेटिंग देने वाली सस्थाए है उसको सटिफाइड कर चुकी है और एक विकास त्यात्रा जो मोदी जी के नित्रूत में चल रही है इसको जहां जहां चुनावाया जन समर्शन मिला है आने वाले दिनों में और चार राज्यों के चुनावाने हैं तीपुरा, मेगालय, मिजोरम और करनाचा मुझे पूरा भरोसा है कि मोदी जी के नित्रूत में इस चारो राज्यों में जहां जहां भारतिय जन्ता पार्टी लड़ेगी यह हम सहयोगी योग के साथ लड़ेंगे वहां पर भारतिय जन्ता पार्टी की निश्चित जीत होगी और भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकरता यह चारो राज्यों में सरकार बनाने के लिए कटिबध है संकल्पवान है मोदी जी के नेत्रुत में 2019 का चुनाव जम हम लड़ने जाएंगे तब पुरे देश भर के अंदर इस जन्ट समर्थन हमें एक बार फिर से प्राप्थ हुआ होगा 2014 से 2019 के बीच में वो हमारा होसला बढ़ाएगा और मोदी जो लख्ष रखा है 2022 का निव इंडिया की कल्पना देश के युवाव के सामें रखी है मुझे लगता है कि हम उसको सीद्ध कर पाएंगे और मैं फिर से एक बार मेरी बात समाप्थ करने के पहले भारती जनता पार्टी के करोड़ों कारेकरता भारती जनता पार्टी के कई प्रमुख नेताओं ने इस चुनाव में अहरनिस काम किया है दिन रात काम किया है बीना ठके काम किया है वो सभी का भारती जनता पार्टी के अध्यक से नाते रदाई से धन्यवाद करता हूं हिमाचल और गुजरात की जनता का भी धन्यवाद करता हूं और मैं आशा करता ह देश की जनता मोदी जी के निस्तूत में इसी तरह से भारती जनता पार्टी को अपना आशिरवात देथी रहेगी और ये आशिरवात को हम विकास यात्रा में तब्दिल करकर देश को 2022 तक बहुत आगे बढ़ाने का और न्यू इंडिया की कल्पना को सच करने का विश्वास के साथ प्रयाज करेंगे यही बात करकर मैं मेरी बात समाप्त करता हूँ कोई जल्बादी मत करें सबका जवाब लेंगे सवाल लेंगे हम एक एक करके सवाल लेंगे विकास भधोरिया एविटी देखे चुनाव जीतने की ललक में जिस प्रकार का प्रचार का स्तर होता जा रहा है जिस तरह से गुजरात में जाती बात को भड़काया गया मैं मानता हूँ कि इसमें वाट्चेर को भी बढ़ाना बड़ी सिद्धी होती है और मैं ये निस्चित रुप से मानता हूँ कि जन्ता ने हमारे वाट्चेर को बढ़ाकर जन्समर्थन को दोहरा है वाट्चेर कम नहोना 22 साल की सरकार के बाद ये बहुत बड़ी करना मैं मानता हूँ इसे निचेस सरका प्रचार मेंने मेरे राजनितिक जीवन में नहीं देखा है सीला भट न्यूजिक दिखे बहुत सारे जीत के भी बहुत सारे कारण होते हैं हार के भी बहुत कारण होते हैं साथियों के साथ बैठ कर इसकी चिंता करेंगे मगर जहां तक आप जिस चीज का जिकर करें उसका सबसे ज्यादा जो प्रभाव था वो दोनों जगे पे हम बहुत बड़े मार्जिन से जीते हैं सुरत और मैसाना दिकास चंद्रा सहारा भाव भाव या आठ प्रतिसत का अंतर कांटे की तक्कर नहीं होता है सीट का अंतर ठीक है मगर पहले आप ए समझ लो कि जन समर्थन हमें 8% ज्यादा मिला है किसी भी सेफोलेजिस से बात कर लो 8% का अंतर बहुत कम अंतर नहीं होता है जी दिखे मैंने कहा ना इसके लिए सीटे कम होने के लिए अगर किसी को जिम्मेदार मान सकते हो तो प्रचार के स्टर को गिराना और जाती बात को उक्साने दोनों को जरूर मान सकते हैं अब यह जिसने किया है उसने महुआ चटरजी टाइमस अफ इंडिया स्टरजी ओंडिया महुआ जी मैंने आगे कही दिया अंग्रे जी मैं बोलना नहीं चाहता है अब हिंदी साथ समझ रही है पॉल मी सा इंडिया तुदे कारण बताया मैंने प्रचार का स्थर जो गिडाया और जाती बात को उकसाया देखें जनता का जो फैसला होता है वो हमेशा हरे एक ने सीरो मानिय रखना चाहिए हम भी रखते हैं आगे की बात जो तय होनी है वो आज पार्लामेंटरी बॉर्ड की बैठक होगी उसमें होगी संजय सर्मा इंडिया निउस दिखें मैं दो चीजों पर ज्यादे फोकस करना चाहूंगा कि हम सरकार भी बना रहे हैं और वाट सेर भी हमारा बड़ा है और आप सायद इतने बारिकी से नहीं देखे हैं बहुत चारे एरिया में जो वाट प्रतिसात है उसी दिशा में गया है हरे एक जीत का अपना एक महत्व होता है गुजरात में चटी बार जीतना इतने गलत प्रकार के प्रचार के बावजूत जीतना मैं मानता हूं बहुत बड़ा एक्चिवमेंट है और हिमाचल में दो तिहाई बहुमत के साथ ब्रश्टाचार के खिलाप हमने जो लड़ाई लड़ी ही उसमें जीत लेना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी सिद्धी है लीज मैथ्यू इंडियन एक्स्प्रेस देखिए हमने पहले ही गो सुना करिये आज परलामेंटरी बॉर्ड की मेंबर परलामेंटरी बॉर्ड की मिटिंग है उसके बाद में हमारे प्रवक्त आपको बताने है रविंद रिसिंग जीनियूज नहीं नहीं नेत्रू तो कौन करेगा वो तो परलामेंटरी बॉर्ड साय करेगा मगर जब मैंने 150 कहा तब कॉंग्रेस इतनी नीचे स्थरका प्रचार करेगी हमें मालूम नहीं था मैंना मैं भी काउंट कर लेता है मांसु मिस्रा आज तक चले सब लोग हस रहे इंडिया टीवी आनंद पंडे नहीं देखे आप देखेगा सब उसके पहले और बाद में जहां वोट मिला है उसमें कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है मगर यह जो आप जिसका जिकर कर रहे हैं नीचे स्थरके प्रचार की इसमें कौन से इस्थू पर बीजेपी ने इनिसिटिव लिगा हमने कोई इनिसिटिव नहीं ले आए हम तो रिसीविंग एंड पर देखे अगर कोई प्रद्धानमंतरी जी के लिए इतने ओछे ओछी बात करेगा तो हम रिस्पॉंड नहीं करेंगे क्या सार्वजनिक जीवन में हम तो रिसीविंग एंड पर देखे क्या आप मानते हो मनी संकर यह भार्तिय जन्ता पार्टी के कारे करता हो कि सुनकर ब्यायन देंगे क्या है कि पायल रिपब्लेग्ड करते है कि एक गंटे तक फटा के फोड़ दिये थे कि दो जार नौ जीते अभी पंजाब में उप चुनाव जीते हैं पंजाब में उनकी सरकार बनी है यह सब का का यह सब जीत का कारण क्या है चली आगे उसा स्रिवास्टो पाइनियर कि अगा कि आगे अगा कि अगे अगा कि अगा है कि भारी नहीं पड़ा है मैंने कहां आठ प्रतिसत का अंतर कोई कम नहीं होता है कि दोजार बाड़ा से बड़ा अंसर है एक मिला संजय राए अरे भाईया आधी एक स्टेट कम हुआ है कि अंतिम स्वाव है कि वाचल उनके साथी जाथ नहीं पूछ रहे तो वह अंतिम मत करें कि देखे 2019 के चुनाव में मैं मानता हूं जिनों ने जातिवादी प्रचार किया है उनके लिए एक सबक है जाति के आधार पर चलने वाली पार्टियां डाइनिस्ति के आधार पर चलने वाली पार्टियां और एपीस्मेंट के आधार पर चलने वाली पार्टियों के लिए सबक है अगर सबक सिखते हैं तो 19 का चुनाव अच्छे माहोल में होगा 19 में भारतिये जनता पार्टी का जीतना सब्सक्राइब विपाली CNBC वो आप एनालिसिस करते रहिए प्रकास सिंग आप यूपी के चुनाओं के वक्त विदेश से क्या विदेश से आप उत्राखंड के वक्त विदेश से क्या आसाम के वक्त विदेश से क्या कि अधी कम हुआ बेर हमारी जिम्मेदारी को नहीं का से बाइं कि मैं और का प्रचार फो संध्र इसका कुद्तों उसर होता हैम जातीवाद छमाप्त होते हो कि हम तो प्रयार करें मंगर हम अक्ले कुछ नहीं कर सकते हैं कॉंग्रेस के प्रचार का जो नया सिस्टिम बना है जो उचेस्तर की प्रचार को उसको स्ट्रीटेजी में कंसिदर करना चाहिए इसना सिखने जैसी बात है संतोष कुमार अब इस पर मैं टिपण ही नहीं करता इनके साथ ही करने लगेंगे कल से कल से आप अखबार पढ़ना जर इंडियन एक्प्रेस कास पढ़ लेना हो गया है कि देखे नतीजों से इस पर कोई असर नहीं पड़ता भारतिय जनता पार्टी की सरकार की दिशा सही है और हम उसी दिशा में आगे हैं आप मुझे यह बताइए यूम का फैसला भारतिय जनता पार्टी का है हम उसको बदल सकते हैं क्या अब मेरी टिपण क्या मतलब गवर्मेंट का नहीं है जी चुनाव आयो का है पॉलमी सां इंडिया तुडे और हिमाचल में क्या हुआ नहीं हिमाचल में क्या हुआ दिखे ऐसा है कि यह सारी चीजे पुरे देश बर में थी उसके बाद में हम यूपी भी जीते हिमाचल भी जीते फिर्फ जातिवादी प्रसार हिमाचल में नहीं था जो गुजरात में किया थे सौरभ थिवारी चलिए भई आप ऐसे सब्सक्राइब बहुत बहुत धन्यवाद चलिए धन्यवाद पिर… अदेवर् बह बच में से घागवन में आपaktन रहा दो चलिए सकत्त है बहुत में से बचल रेपादी आपक तो किए लिए रिए झाल झाल